भारत टीवी की स्खासपेस का सोदरखवास के घड़ी में मैं रिजवान खान आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ भारत टीवी में आज हम लोग बात करने वाले हैं जो मिवात के अंदर जहालियत फैल रही है दरासल पिछले काफी दिनों समर्ण देख रहे हैं कि जगे जगे नाच जैसे इवेंट कराई जा रहे हैं ऐसे प्रोग्राम कराई जा रहे हैं जहां पर लड़कियों को लाया जाता है और उनसे डांस करवाया जाता है जिसकी वज़ा से मिवात के युवा बजाए विकास की जगा एक विनास की और बढ़ते जा रहे हैं और वो लगातार आए दिन जगड़े जहाटों में फस्टे जा रहे हैं आप सवाल ये है कि अगर मिवात के युवा इस तरीके से इन प्रोग्राम में बढ़ चड़का रहसा लेंगे और लड़ाई जैसी वारदातों को अंजाम देते रहेंगे तो फिर हम लोग कैसे कलपना कर सकते हैं कि हमारा मिवात का युवा मिवात का नोजवान सही रहा क्यों जा रहा है सही दिशा में जा रहा है ऐसे में जितने भी हमारे समाज के जिमेदार नागरिक हैं सोसल वरकर्स हैं जितने भी नेता हैं मैं चाहता हूँ उसारे लोग इस बात पर संग्यान लें और कम से कम बढ़ द्ने में लगाता बढ़ती जा रही है जो जहाल तो में बढ़ती जा रही है। उन्हें पता नहीं होता है कि जिस चीज में वो लाइव आ रहे हैं वो अपने आप में मिवात में बदनामी है बदनामी के साथ साथ कई जिए से ऐसी अपडेट मेरे पास आई फोन भी कई सारे मेरे पास आए कि वह इस तरीके से event कराया जाते हैं जहां से बाहर से लड़कियों को बुलाया जाता है और लड़कियां आकर यहां पर dance करती है dance करने के बाद में जब रात आधी गुजर जाती है उसके बाद में हरकते बदलने लगती है और उसके साथ साथ लड़ाईयां बढ़ने लग जाती है जिसकी वजह से कही सारे परिवार उजड़ जाते हैं कही सारे लोग इस तरीके से बरबादी की भेड़ चड़ जाते हैं कि फिर उन्हें बचाना मुश्किल ही नहीं बलकि नमुम्किन सा लगने लग जाता है मिवात जिसे ये कहा जाता है कि ये दीनी लाइम से बहुत अच्छी है यह इसे दीन फैला लेकिन आज उसी मिवात में किस तरीके की जहालियत पैदा होती जा रही है उस पे बड़ी सरम आती है और बड़ा अफसोस होता है और सबसे ज़्यादा अफसोस तो उस वक्त होता है जब हमारे मिवात के जितने भी जिम्यदा नागरिक हैं जितने भी हमारे हां के नेता हैं वो चुपी साधे रहते हैं और इन सारी चीजों को देख कर भी अंदेखा कर डालते हैं सबसे बड़ा अपसोस उस वक्त होता है क्या वास्ताव में हम इसी तरीके से आगे बढ़ते रहेंगे या फिर हम अपने नोजवानों को अपने युवाव को इसी तरीके से जहालियत में धकेरते रहेंगे या नहीं ये वक्त बताएगा और वक्त के लिए आपको थोड़ा इंतिजा करना पड़ेगा तब तक के लिए आप बने लिए से पॉसिब भारत टीवी के साथ वीडियो जर्नलिस्ट सलीम के साथ मरिजवान खान भारत टीवी में बात